बॉलिवूड कैफे आज explain कर रहा है एक psychological drama movie इस movie में एक middle age आदमी को उससे एक आधी उम्र की लड़की से प्यार हो जाता है और इस forbidden love के disastrous consequences क्या होते हैं देखेंगे हम इस movie में South Africa के coastal region के एक remote village के बीच के किनारे पर एक आदमी टहल रहा होता है तब ही वो देखता है कि तीन लोग वहाँ पे नहा रहे होते हैं उसमें से एक लड़की पर उसकी नजर जाती हैं वो लड़की नहाते हुए इस आदमी को देख लेती हैं थोड़ी देर इस आदमी को ये लड टहल रहा था तो वो किसी लड़की के रोने की आवाज सुनता हैं वो आवाज सुनके इस घर के पास में आता हैं तो वो देखता हैं कि बोट के अंदर कंबल ओडे एक लड़की रो रही होती हैं वो उसको आवाज लगाता हैं तो एक लड़की बाहर निकलती हैं वो देखत काम की बात नहीं है तुम यहां से चले जाओ लेकिन जॉन कहता है कि सायद आइस लाकर मैं तुमारे आखों पर सेख कर सकूं तो वो लड़की चिर जाती हैं और कहती हैं कि तुम्हें समझ नहीं आता क्या तुम्हें कह रही हूं कि तुम चले जाओ यहां से और तुम मेरे पी कैसे हैं तुम्हें टाके लगे हुए हैं तुम्हारा एक्सिडेंट हुआ था क्या तो जॉन कहता है कि ये तुम्हारे मतलब की चीज नहीं है तुम कल जिनके साथ नहा रही थी वो तुम्हारे क्या लगते हैं तो जैकी कहती है कि ये तुम्हारे काम की चीज नहीं है तो जॉ पारी बज़स से ही मैं रो रही हूं चुप चाप यहां से निकल जाओ। वाइन बाई करता है और वापस जब वो जैकी के पास आता है तो जैकी उसको वहां पे नहीं मिलती है। बीच पे बैठा बैठा अपनी फैमिली को याद कर रहा होता है। तब ही वो देखता है कि वो लड़की जैकी अपने फादर और अपने ब्रदर के साथ कहीं जा रही होती है। तो जान उसको पूसता है कि तुमारी आँख की चोट ठीक हुई या नहीं तुम ठीक तो हो ना लेकिन जैकी जैसे बहुत डरी हुई थी जैकी इस बात का कोई जवाब नहीं देती है। तुम्हें चाहिए तो ले जाना। जैकी को अंजान आदमी से बात करते हुए जैकी के फादर जैकी को पूसते हैं कि ये कौन है और तुम इसको कैसे जानती हो लेकिन जैकी ऐसा लग रहा था कि अपने फादर से बहुत डरती हैं और वो उनको कोई जवाब नहीं देना चा डिनर के लिए इन्वाइट किया था जैकी के फादर जैकी को कहते हैं कि अपने ब्रदर को बुला के लाओ जैकी अपने ब्रदर को डिनर के लिए बुलाती हैं और ये सब मिलके यहाँ पे डिनर करते हैं जैकी के फादर बहुत ज़्यादा और्थोडॉक्स होते हैं वो डे जैकी अपने फादर के गुस्से को देख के बोलती है कि तुम हमेशा हमारे उपर चिलाते क्यों रहते हो हमेशा अपने बच्चों को डॉमिनिट क्यों करते रहते हो और वो जॉन को कहती है कि चलो मेरे साथ यहां से चलते हैं वो कहती है कि चलो यहां से चलो मुझे तुमारे जनगल है और बहुत ही कम population यहां पे रहती है जैकी जॉन से cigarette मांगती है जॉन कहता है कि क्या तुम्हारे डैड को ये बात पता है कि तुम स्मोक करती हो तो वो कहती है कि भाड में जाए मेरे डैड चुप चप मुझे cigarette दो ऐसा लग रहा था कि जैकी अपने फादर से बहुत जादा परिसान थी लेकिन जॉन कहता है कि तुमारे डैड काफी परिसान थे तुम ऐसा क्यों करती हो तो जैकी कहती है कि तुम जानते ही क्या हो तुम हमारी फैमिली के बारे में कुछ नहीं जानते हो तो जॉन कहता है कि तुम चाहो तुम उससे सेर कर सकती हो कि ऐसा तुमार कुछ महीनों पहले हमारे घर में चोर गुसाए थे और चोरों ने चोरी करने के साथ साथ मेरे साथ जबरदस्ती करना भी सुरू कर दिया जब वो मेरे साथ जबरदस्ती कर रहे थे तो मेरी मॉम ने रजिस्ट किया और मेरे मौम के रजिस्ट करने की वज़ से उन चोरों ने मेरी मौम को गोली मार दी तब से ही हमारी फैमिली काफी परेसान है और जैकी ये सब सुनाते सुनाते बहुत ज़्यादा एमोशनल हो जाती है जैकी जान के सर पे चोट देखती हैं तो वो पूछती हैं कि तुम्हारे सर पे ये चोट कैसे लगी, क्या हुआ था तुम्हारे साथ तो जॉन उसको बताता है कि एक बार वो अपनी वाइफ और अपनी डाटर के साथ ड्राइविंग के लिए जा रहा था तो उसकी आँख लग गई, उसको ड्राइविंग करते करते नींद आ गई जिसकी वज़े से उसकी कार खाई में जा गिरी और उसकी वाइफ और उसकी डाटर की इंस्टन्टली डैथ हो गई और वो काफी चोटों के बावजूद भी बच गया, वो कहता है कि वो अपने आपको कभी माफ नहीं कर पाएगा कि उसकी वज़े से उसकी डाटर और उसकी वाइफ की डैथ हो गई जैकी जान की कहानी सुनके बहुत एमोशनल हो जाती है और जान के साथ इसकी बॉंडिंग थोड़ी बढ़ जाती है ये दोनों जान के घर पे आते हैं क्योंकि जैकी को यहां से जैकी की कैप लेनी थी जान जाकी की कैप ढूंडने लग जाता है जाकी अंदर वाले रूम में चली जाती है बाहर जान को जाकी की कैप मिल जाती है तो जाकी को कैप देने के लिए अंदर जाता है तो देखता है कि जैकी वहाँ पे लेटी हुई है और वो ऐसा लग रहा था कि जॉان की त्रफ काफी attract हो गई है तो जॉन कहता है कि ये लो तुमारी कैप मिल गई है तो जैकी जॉन को पूछती है कि क्या तुमारी कोई girlfriend है तो जॉन कहता है कि नहीं तो जैकी कहती हैं कि अगर तुम्हारी कोई girlfriend नहीं है तो क्या मैं तुम्हारे साथ यहां पर आकर रह सकती हूं तो जोन कहता है कि नहीं, बिल्कुल नहीं जैकी इस answer से काफी disappointment हो जाती है लेकिन जोन रूम से बाहर चला जाता है लेकिन वो जैसे ही पीछे मुड़ता है तो वो देखता है कि जैकी अपने सारे कपड़े उतार कर उसके सामने खड़ी हो गई है क्योंकि जैकी अब उससे काफी जादा अट्रक्ट हो चुकी थी लेकिन जान को जैकी को इस हालत में दे के बहुत बड़ा सौक लगा और वो जैकी को एक कमबल देता है जैकी इस बात से काफी डिसपॉइंट हो जाती है जैकी कहती है कि तुम मुझे हाथ इसलिए नहीं लगाना चाते हो क्योंकि मेरे साथ रेप हुआ है मेरे साथ जबरदस् जैकी इस बात पे रोने लगती है और वो कहती है कि तुम्हें पता है कि उस दिन में बोट में बैठी बैठी रो रही थी मुझे आख पे किसी ने पंच कर दिया था वो मेरे डैड़ी थी मेरे डैड नहीं मुझे पंच किया है मेरे डैड काफी एब्यूजिव है और बहुत को ऐसा लगा कि अब जॉन मान गया है तो वो फिर जॉन को किस करने लग जाती है लेकिन जॉन उसको रोकता है और उसको कपड़े पहना के अपने घर जाने के लिए कहता है जैकी पहले तो जाना नहीं चाती लेकिन इंसिस्ट करने पर जैकी को जॉन के घर से जाना ही पड़त अगले दिन जैकी अपनी मेट को लेके जॉन के घर पे आती हैं और जॉन से उसके भिहेवर के लिए सौरी बोलती है। थोड़ी दिर बात मैं मैट वहाँ से चली जाती हैं तो जैकी जॉन को कहती हैं कि मैं कल के लिए बहुत सर्मिंदा हूँ, प्लीज मुझे माफ कर दो, मैं ऐसा फिर कभी नहीं करूंगी तो जॉन जैकी को माफ कर देता हैं तो जैकी कहती हैं कि चलो हाइकिंग पे चलते हैं यहाँ पर बहुत अच्छी हाइकिंग साइट हैं अब ये दोनों हाइकिंग के लिए निकल जाते हैं जैकी अपने पास्ट में हुई जबरदस्ती की वज़ से परिशान था ये दोनों अकेले मनी मन बहुत दुखी थे इनका दुखदर्द बाटने के लिए इनके पास कोई भी नहीं था तो इस सुनसान से जंगल में इन दोनों को एक दूसरे का सहारा मिल गया तभी वहाँ इसी रोड पर एक इस गाउं का पुलीस वाला आता हैं औ और कहता हैं कि ध्यान रखना जॉन और जैकी दोनों हाइकिंग साइट पे जाते हैं जॉन की एज जैकी की एज से डबल से भी ज्यादा थी जो उसके हाइकिंग एक्सपिरियंस में क्लियरली विजिबल थी लेकिन जॉन की फैमिली के एकसिदेंट के बाद में उसको पहली जैकी में कुछ आसा की किरन देखी वो उसके साथ टाइम स्पेंड करने को इंजॉय करने लगा और उसको ऐसा लगा कि कई महीनों बाद में उसको कोई ऐसा मिला है जो उसके दिल की गहराई के दर्द को समझता है और उसके साथ वो ओपनली अपना दुख दर्द सेर कर सकता है ठीक ऐसा ही जैकी के लिए था उसके साथ हुई जबरदस्ती और उसके एब्यूजिव फैमिली इंवर्मेंट की वज़े से वो अपना दुखदर्द किसी के साथ सेर नहीं कर पाती थी तो वो भी अपनी सारी बाते अब जॉन के साथ सेर करने लगी और इन दोनों का प्यार अ अगर तुमने सकर्ट नहीं पैना होता तो सायद वो रॉबर्स चोरी करके चले जाते तुमारे साथ जबरदस्ती नहीं करते और ना ही वो तुमारी मॉम पर गोली चलाते जैकी कहती हैं कि मेरे फादर बहुत ही कंजरवेटिव और और्थोडेक्स टाइप के हैं वो अपने साथ सहर ले चलोगे क्या और जैकी काफी एमोशनल हो जाती हैं तो जान उसको यहां पे कंसोल करता हैं अब जैकी यहां पे जान के साथ थोड़ा रोमांस करने लग जाती हैं तो जान कहता हैं कि हमें यहां से चलना चाहिए और यह दोनों मिलके वापस अपने घर की तरफ निकल जाते हैं साउथ अफरीका के इस लस ग्रीन डैंस फॉरेस्ट में ये दोनों जब घर की तरफ जा रहे थे तो जैकी और जॉन दोनों एक दूसरे की तरफ एट्रेक्ट हुए और यहां पे वो दोनों इंटिमेट होने लगते हैं लेकिन इस सुनसान से जंगल में पास में ही जैकी के फादर और उसका ब्रदर बोटिंग कर रहे थे जिसकी आवाज सुनके जैकी और जॉन यहां से अपने राज खुलने के डर से भागने लगते हैं जॉन घर पे आके अपना सामान पैक करने लगता हैं उसको बता था कि आज नहीं तो कल उसका राज खुल जाएगा उसको जल्दी से जल्दी यहां से सिटी में चले जाना चाहिए लेकिन वो देखता हैं कि उसके घर के बाहर जैकी का फादर आके खड़ा हो गया हैं उसको लगा कि राज खुल गया लेकिन जैकी का फादर कहता हैं कि आज की रात तुम हमारे साथ डिनर करो फिर कल सुबह निकल जाना तो वो खुसी से उसके साथ डिनर करने चला जाता है अब ये सब लोग डिनर कर रहे होते हैं तो जॉन बताता है कि वो कल यहां से जाने वाला है तो जैकी उसको शेड्यूस करने में लग जाती है और डिनर टेबल के नीचे पैर से जॉन के पैर को टच करती हैं और उसको अफनी तरफ एट्रेक्ट करके यहां से नहीं जाने के लिए मजबूर करने लगती हैं लेकिन जॉन कहता हैं कि मैं तो कल पोर्ट एलिजाबेट से डर्बन के लिए निकल जाऊंगा जैकी कहती हैं कि डर्बन जाके क्या करोगे दूसरी साधी करने वाले हो क्या तुम किसी इंटरनेट साइट पे जाके कोई प्रिटी सी वाइफ ढून लो लेकिन हाँ, तुम्हें अपना face चुपाना पड़ेगा, तुम्हें अपना scar कोई cap लगा के चुपाना पड़ेगा, और वो frustration के मारे जॉन को tease करने लगती हैं, कि तुम बहुती old और बद्दे दिखते हो, तुम्हें कोई पसंद नहीं करेगी, और वो अपना value उसको जताने की कोसिस करती हैं, जैकी के इस behavior की वज़स से, जैकी के डैड जॉन से माफी मांगते हैं, लेकिन जैकी जॉन के जाने से मनी मन बहुत दुखी होती हैं, फिर जॉन वहां से चला जाता हैं, अगले दिन early morning जॉन के घर पे जैकी आती हैं, क्योंकि जैकी से अब बिल्कुल भी control नहीं हो रहा था, उसने dinner table पर जॉन के साथ अपना romance जता ही लिया था, अब जॉन भी चाता था कि अब वो वैसे भी जा रहा है, तो वो जैकी के साथ जाके यहां पे romantic होता हैं, और ये दोनों मिलके यहां पे intimate होते हैं, घर के बाहर से इन दोनों को intimate होते हुए ऐसा लग र और ये देखने वाला था, जैकी के घर की mad, जो अब जॉन के घर पे आ गई हैं, और जैकी को आवाज लगाती हैं, जैकी दोड कर नीचे जाती हैं, तो जॉन भी ऊपर से देखता हैं, कि सच मेड ही आई होती हैं, वो mad جॉन को अजीम नजरों से देख रही थी, कि अब जैक के डैड को जब ये बात पता चलेगी तो जॉन का क्या हाल होगा जॉन और जैकी इस बात से काफी डर जाते हैं जॉन फटाफट अपना बैक पैक करता है और यहां से डर्बन के लिए रवाना होने लगता है लेकिन तभी वो देखता है कि जैकी का डैड उसके घर पे आया है जैकी का डैड उसको बताता है कि उसका बेटा साइमन कहीं चला गया है और वो कहता है कि प्लीज उसको ढूनने में मेरी मदद करो तुम एक दो दिन बाद में चले जाना मेरे बेटे को ढूनना जरूरी है जॉन को भी ये बात ठीक लगती है वो जैकी के भाई को ढूनने मे लग जाता हैं काफी देड ढूनने के बाद में भी जैकी का भाई यहां नहीं मिलता है जैकी यहां पर अलग अलग जगह पे मिसिंग के पोस्टर लगा रही थी और अपने भाई के खो जाने की वज़े से काफी दुखी लग रही थी अगले दिन इस गाउं का पुलीस वाला रास्ते में जान को पिक करता है और वो कहता है कि तुम और जैकी काफी अच्छे फ्रेंड होना मैं जैकी को बहुत पसंद करता हूँ मेरी साधी की बाद तुम जैकी से करोगे क्या लेकिन जॉन कहता है कि देखो अभी तो उसका भाई गायब हुआ है अभी तो मैं ऐसी कोई बात कर नहीं सकता और वो उसकी कार से नीचे उतर जाता है बहुत डूनने के बाद में भी जैकी का भाई कहीं पर भी नहीं मिलता है तब ये लोग माल लेते हैं कि सायद जैकी का भाई अपने एब्यूजिव फैमिली इन्वर्मेंट की वज़से कहीं पर भाग गया है और वो सायद वापस यहां पे कभी नहीं आएगा जिसकी वज़स से जैकी और जैकी के डैड थोड़े ज़्यादा परिसान हो जाते हैं जान जैकी के डैड को कहता है कि मैं कल यहां से निकलने वाला हूँ वो देखता है कि जैकी उसी पुलिस वाले के साथ बैठी बैठी वहाँ पे टीवी देख रही होती हैं अगले दिन सुबह बीच पर जान स्विमिंग करने के लिए जाता हैं तो वो देखता हैं कि थोड़ी देर बाद में वहाँ पर जैकी भी आ जाती हैं जैकी अपने भाई के खो जाने के बाद में काफी दुखी होती हैं स्विम करने के बाद में जान जैकी को पूछता हैं कि तुम यहां पे क्यों आई हो जान उसको कुछ जवाब देने ही वाला होता है कि वो देखता है कि वो पुलिस वाला वहाँ पर आ गया है और थोड़ी दिर बाद में जैकी के डैड भी वहाँ पर आके खड़े हो गए है जैकी के डैड जब इन दोनों को ऐसी हालत में देखते हैं तो उनका गुस्सा साथवे आसमान पे चला जाता है और ये पुलीस वाला तो वैसे भी जैकी से साधी करना चाता था तो वो भी अब जॉन के अगेंस्ट हो जाता है जॉन हिम्मत करके स्विम करता हुआ किनारे पे पहुंसता है और जैकी के डैड को कहता है कि हम सिर्फ स्विम कर रहे थे तुम जैसा समझ रहे हो वैसा बिलकुल भी नहीं है तो जैकी का डैड कहता है कि अगर तुमारी बेटी के साथ भी कोई ऐसा करे तो तुम क्या करोगे तो जॉन कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है मुझे कपड़े लेने दो इस बात पे पुलिस वाला गन निकाल देता है और जैकी का डैड एक डंडा उठाता है और डंडे से जॉन के मूँ पे अटेक कर देता है जिसकी वज़े से जॉन को काफी चोट लगती है और अब जॉन जंग के डैड में काफी fight होती है और ये दोनों एक दूसरे को लड़ते-लड़ते लहु-लुहान कर देते हैं तभी जैकी के डैड पे बबून अटेक कर देता है और बबून के इस अटेक की वज़े से जैकी के डैड को head और neck में serious injuries होती है जॉन को पता था कि ये बबून बहुत violent हो सकते हें इसलिए वो अब Baboon को मारना ही बहतर σमझता हैं वो एक स्टिक उठाता है और Baboon को मार डालता है तबھی वहाँ पे जैकी और वह पुलिस वाला आता हैं और यहां पे यह हालात देख के जैकी बहुत घबरा जाती हैं जैकी जॉन की हालत देख के भी सहम जाती हैं वो पुलिस वाला जैकी के गायल डैड को बाहर लेके जाता हैं जैकी भी घर से बाहर जाती हैं और जॉन भी उनके पीछे-पीछे उनकी हैल्प करने के लिए जाता हैं ये दोनों मिलके जैकी के डैड को ह सुबह यहां से निकल जाना। जैकी ये सब देखती ही रहती हैं। उसको समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करें। कि वो किस तरफ जाएं। एक तरफ उसके घायल डैड ऑस्पिटल जाने के लिए तैयार हैं। तो दूसरी तरफ उसका लवर जॉन कल सुबह ही डर्बन के लिए हम कि वो जाना नहीं चाहती थी तो वो उल्जे मन से रोते हुए अपने फादर के साथ पुलिस की वैन में बैट जाती हैं। जिसको अब जॉन भी सपोर्ट कर रहा होता हैं। क्योंकि वो तो अल्ड़ी मैचियोर था और उसको पता था कि यही जैकी के लिए ज़्यादा सही ह जैकी और जैकी के डैट गले मिलके बहुत रोते हैं और रियलाइज करते हैं कि दोनों का रिलेशन और दोनों के बीच में प्यार कितना ज़्यादा जरूरी हैं। एक दूसरे पर थोपे गए रूल्स और रेस्ट्रिक्शन्स आदमी के रिलेशन्स को बरबाद कर सकता प्रिडम और लिबर्टी के लिए तो इनसान जीता ही हैं। अगर उस पर ही कोई पाबंदी लगा दे तो पिंजरे में बंद पक्सी और रेस्ट्रिक्शन में बंदे इनसान में क्या ही फरक रह जाएगा। जैकी का मन अभी भी कुछ हद तक जॉन में ही अटका हुआ था। वो जॉन के साथ जाना चाहती थी। जॉन भी यही चाहता था लेकिन जिन्दगी इतनी आसान चोईस कहां देती हैं। इतनी आसान तो जिन्दगी है नहीं। जिन्दगी तो एक कॉंस्टेंट स्ट्रिमिंग पेन हैं। आप एक सॉल करोगे तो दूसरा मिल जाएगा, दू बल्चिर यहीं जॉ आएगे ड्लेश